हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज हम CTET के 2014 का पेपर वन देखेंगे, यानी कि पेपर वन का हिंदी का सेक्शन देखेंगे। तो इससे पहले के जितने पेपर है आपको कम मिल चुके हैं, तो वो वीडियो जाकर देख सकते हैं, चैनल पर उनकी वीडियो पड़ी है। तो समय व्यर्थ न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर पहला कह रहा है, जब देखिए ये पैसेज से क्वेश्चन है, कहाँ तक क्वेश्चन है, 91 से लेकर 99 तक पैसेज आपको सामने दिख रहा है, तो आप इसे पॉज कर कर पढ़ सकते हैं। पर आपको मैं फिर कहूँगा कि कभी भी पैसेज पढ़ने में टाइम वेस्ट मत करना, और ख़ासकर अब सीबीटी एग्ज़ाम हो चुका है तो सीबीटी एग्ज़ाम में पैसेज पढ़ने की गलती मत कर देना। पैसेज कर पढ़ने में इधर उधर मतलब ऊपर नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपका टाइम वेस्ट होगा, और टाइम वेस्ट करना मत, सीधे सीधे क्वेश्चन पे आना। अगर क्वेश्चन पढ़ने के बाद तो कुछ दिक्कत लगता है, वैसे भी पैसेज से क्वेश्चन आपको एक या दो ही मिलेंगे, नहीं तो जनरल क्वेश्चन मिलते हैं, तो इसलिए पैसेज से क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 91 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 91 क्या देखिए, जब गुलजार लिखते हैं तो विषय किसके होते हैं? तो वो होते हैं उनके स्वयं के। भाई स्वयं के होंगे। देखिए आप कोई भी कहानी लिखते हो या कुछ भी लिखोगे तो आपके खुद के तो वर्ड होंगे, तो क्या होगा, स्वयं के वर्ड। थोड़ा सा जनरल लेके चलिए, जनरल चीज़ों को आप, आ, आप चलोगे ना, दैनिक जीवन से जुड़ के चलो, तब आपका CTET जल्दी क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं, गुलजार के अनुसार लिखने वाले के जहन में स्वयं लिख, यानी कि एक तरह से लिखता है, लिखकर होता है, उसके आशय यह है, क्या है, लेखक के स्वयं यानी कि संवेदना, यानी कि संवेदना उसकी आत्मभूति केंद्र से होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर 4। और ये क्या बात है, इसका मतलब ये होगा उसकी अपनी आंतरिक होगी, ठीक है। जैसे आप कोई कहानी लिखो या फिर किसी को भी लेटर लिखो, आज के टाइम पे तो लेटर लिख के ही जाते हैं, तो पहले जब जो लेटर लिखे जाते हैं तो, और लेटर भी किसके कहा जाता है, प्रेम पत्र। जैसे प्रेम पत्र जब लिखे जाते थे तो उसमें क्या होता था, आंतरिक रूप से लिखे जाते थे। तो कहते क्या है कि प्रेम पत्र जो होते थे आंतरिक रूप से लिखे जाते। आप भी आजकल कोई मैसेज लिखो लंबा सा या फिर व्हाट्सएप पे बात करो तो वो आंतरिक रूप से करते हैं, तो यानी कि आत्मभूति केंद्र से। क्वेश्चन नंबर 93, एक लेखक के लिए दूसरे महत्वपूर्ण बात क्या होती है? दूसरी महत्वपूर्ण होती है संप्रेषण, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 94 कहता है किसी भी कला का लक्ष्य क्या है? तो वो लक्ष्य लोगों तक वह बात पहुंचाना, यानी कि आप कोई भी, यानी कि देखिए एक होता है कला, फिर आता है कलाकार, ठीक है। कलाकार का उद्देश्य क्या होता है? अपनी कला का प्रदर्शन करते हुए लोगों को जागरूक करना, उसे ही सच्चा कलाकार कहा जाता है। ये नहीं कि जो आज के टाइम पे चल रहे हैं, कलाकार का उद्देश्य ही होता है कि लोगों के अंदर जागरूकता फैलाई जाए। चलिए क्वेश्चन नंबर 95 देखते हैं। गुलजार अपने लेख को किस कसौटी पर कसते हैं? तो भाई कसौटी किसकी कसते हैं? तो वो होगा वह बात यानी कि पाठ तक, पाठक तक पहुंचा रहे हैं या नहीं। भाई सीधी सीधी पाठक भी ना हो अपना, आपको अभी मैंने ऊपर मतलब सॉरी इससे पहला क्वेश्चन बताया, उसमें क्या कह रहा है कि कलाकार का मतलब क्या होता है, अपनी जो कला के द्वारा अपने सभी लोगों तक बातों को पहुंचाना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पहला। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर 96 देखते हैं। गुलजार लिखने से पहले क्या तय करते हैं? तो वो क्या करते हैं, क्या कहना है, यानी कि जो भी व्यक्ति ये चीज़ सीख गया तो वो शब्दों को तोल मोल कर बोलने, यानी सामने वाले को अपने ऊपर हावी नहीं होने देगा और उसे अपने बातों से इम्प्रेस करके अट्रैक्ट कर लेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 97 देखते हैं। जहन का अर्थ क्या है? जहन का अर्थ होता है दिमाग। आपने कहा सुना होगा जहन में आना, यानी कि ये बात मेरे जहन में क्यों नहीं आई, तो वो होता है दिमाग। चलिए क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं। संगीत से विशेषण शब्द बनेगा तो वो होगा संगीतज्ञ, यानी कि ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 99 देखते हैं। कहने का ऐसा तरीका जो, कहने का ऐसा तरीका तो होना ही चाहिए, वाक्य में क्या होगा? तो इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, तो और ही। चलिए क्वेश्चन नंबर फिर आप देखिए पंक्ति देखिए, जब नहीं था इंसान धरती थे पर थे जंगल। भाई ये जो पंक्ति है इतनी देखिए इतनी बड़ी का पंक्ति का हमें कुछ नहीं, पंक्ति से भी आपको 2 या 3 क्वेश्चन ही मिलते हैं सारी चीज़। इसलिए मैं कहता हूँ पंक्ति और ये सब चीज़ें अगर आपको लगे डाउट लगे क्वेश्चन में तब पढ़िए, नहीं तो क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 100 देखते हैं। धरती पर इंसान के आने के बाद क्या हुआ? तो ये होगा जंगल कटने लगे, पशु पक्षी घटने लगे, जानवर घटने लगे, तो ये हो जाएगा सभी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच, सॉरी एक सौ एक देखते हैं। इंसान बढ़ने लगे यानी कि एक तरह से भाव क्या कह रहा है, तो ये जब कह रहा है तो इसका कह रहा है कि इंसान खूब तरक्की करने लगा, तो क्या होगा इसका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर 102 देखते हैं। 102 क्या कह रहा है, प्रकृति किसके प्रति इन नाइंसाफी नहीं करती, तो वो किसकी बात कर रहा है, जंगल के प्रति, पशु पक्षी के प्रति, इंसान के प्रति। तो ये है ऑप्शन का इसका आंसर। भाई प्रकृति जो है सबको एक समान लेके चलती है, क्यों? पर प्रकृति नाइंसाफी नहीं करती, तो ये ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर 103 देखते हैं, कविता के अंत में क्या व्यंग किया गया है, तो वो है इंसानों ने अपनी क्या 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 बात कही गई। देखिए अगर आप कविता को ध्यान से पढ़ेंगे, अब अब बात आएगी कविता को ध्यान से पढ़ने, और कविता को ध्यान से पढ़ने की बात क्या में भी कोई फ़ायदा नहीं है। अगर बच्चे सोचने लगे कविता को ध्यान से पढ़ के तब आंसर मिलेगा, तो नहीं, इसका आंसर जब हम इस सब चीज़ों को देख रहे हैं क्वेश्चन में, तो कविता में क्या कर रहा है, इंसानियत भूलने वाली बात कर रहा है, तो यानी इंसान ने इंसानियत ख़त्म कर दी है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा ये। थोड़ा सा आप चीज़ों को व्यवहारिक तौर पर लेके चलिए, तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे। जब यहाँ पे इंसानियत ख़त्म वाली बात है, लोग बागों ने जंगल उजाड़ दिया, सब कुछ उजाड़ दिया, तो इंसानियत तो ख़त्म करी। क्वेश्चन नंबर 104 देखते हैं, अब कहाँ जाते हैं जंगल का भाव की, तो क्या कहता है, अब जंगल समाप्त होने लगे हैं, यानी कि option number third. Question number 105 देखते हैं। 105 क्या है, जंगल का पर्यायवाची नहीं है, तो जंगल का पर्यायवाची बागीचा। भाई बागीचा क्या होता है, बागीचा आपको पता ही है, आपके घर में या बहुत से घरों में बागीचा भी होगा। क्वेश्चन नंबर 106, यहाँ से पेडागोजी क्वेश्चन शुरू है, और पेडागोजी क्वेश्चन आपको सारे याद होने चाहिए एक तरह से। क्वेश्चन नंबर 106 कह रहा है, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी? सर्वश्रेष्ठ विषय भाषा का प्रयोग यानी अवसर देना। अवसर देना हो जाएगा हमारा टैग वर्ड, तो इसका आंसर क्या होगा, बच्चों को भाषा का प्रयोग करने के विभिन्न अवसर देना, और भाषा के प्रयोग जहाँ पर भी आपको दिख जाए और अवसर देना, दोनों टैग वर्ड इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर 107 देखते हैं, बच्चे प्रारंभ से ही बहुभाषी होते हैं। क्यों होते हैं बहुभाषी? भाई एक उसकी मातृभाषा हो गई, ठीक है, फिर स्कूल की भाषा हो गई, खेलने की भाषा हो गई, उसके फ्रेंड की भाषा हो गई, तो इसलिए बहुभाषी माने जाते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर 108 देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम है तो वो है बच्चों की मातृभाषा होना चाहिए, ठीक है। मातृभाषा क्यों? देखिए बच्चा कहाँ से आ रहा है? घर से, ठीक है, और घर से कहाँ आया? स्कूल आया, ठीक है, स्कूल आया, और स्कूल में आने से पहले कुछ टाइम तो वो घर पे रहा होगा भाई, सीधे सीधे मान के चलते हैं हम। वो अगर आप तीन साल का बच्चा भी डालते हैं तो तीन साल तो घर में रहा, चाचा ताऊ मम्मी पापा भाई बहन दादा दादी नाना नाना सबने क्या नाम से बात करी, उसकी भाषा हुई। तो घर की भाषा जब हुई तो मातृभाषा हुई, मातृभाषा को उसने कैच कर लिया, सब कुछ उसमें सीखना शुरू कर। भाई आपने किसी भी चीज़ को ऑन करना सीख लिया, अब आपको कोई बाहर जाके कहे कि ये इस तरह ऑन नहीं होगी, दूसरी तरह ऑन होगी, तो आपको टाइम लगेगा कि नहीं लगेगा, और आपका जो स्कीमा बना हुआ है वो भी बिगड़ जाएगा। तो इसलिए मातृभाषा को इम्पोर्टेंस दी जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 109 देखते हैं। भाषा सीखने सिखाने के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो भाषा सीखने सिखाने में कौन सा है? भाषा स्कूल आने से पूर्व भाषा पूंजी के से लैस होते हैं, यानी कि बच्चे उससे लैस होते हैं, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। देखिए दो क्वेश्चन बिल्कुल एक के बाद एक दे दी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 110 देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर पाठ्य पुस्तक को निर्मित करते समय आप किस बिंदु पर विशेष ध्यान देंगे? तो वो गया हिंदी भाषा के विविधतापूर्ण शामिल होने की बात, यानी कि ऑप्शन नंबर दो। चलिए क्वेश्चन नंबर 111 देखते हैं। 111 कह रहे हैं पाठ के अंत में अभ्यास और गतिविधि देने का उद्देश्य क्या होता है? भाई देखिए अभ्यास वाली बात, आओ चलो सीखें, इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं वो क्यों दिए जाते हैं? क्योंकि बच्चे की अभिव्यक्ति के अवसर देने के, यानी कि उसके अवसर देने का, अवसर देना का मतलब हो गया टैग वर्ड, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर पहला। चलिए क्वेश्चन नंबर 112 देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर एक भाषा शिक्षा से सर्वाधिक अपेक्षित है, तो क्या अपेक्षित है? कक्षा और कक्षा के बाहर के बच्चों की भाषा का प्रयोग के प्रोत्साहन करना, यानी कि क्लासरूम और क्लासरूम के बाहर की भाषा के प्रयोग की बात कही गई। क्वेश्चन नंबर 113 देखते हैं। चॉम्स्की के अनुसार, भाई देखिए एक चीज़ याद रखना, चॉम्स्की हिंदी में जरूर मिलेगा, तो इसलिए याद रखना चॉम्स्की किसके लिए, बच्चों की भाषा सीखने के जन्मजात क्षमताओं में होता है। तो इसका आंसर भी यही होगा, देखिए यही होगा, क्या यही है इसका आंसर, हाँ यही है, बच्चों की भाषा सीखने के जन्मजात क्षमताओं में होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 114 देखते हैं। भाषा के आकलन की प्रक्रिया, भाषा के आकलन की प्रक्रिया के सीखने सीखने यानी सीखने सिखाने के दौरान भी चलती है, यानी कि ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 115 देखते हैं। भाषा अर्जित करने की प्रक्रिया में किसका महत्व सर्वाधिक है? तो वो होगा समाज का। समाज का क्यों? क्योंकि बच्चा कहाँ से आ रहा है? घर से, और घर कहाँ है? समाज में, तो इसलिए समाज का महत्वपूर्ण योगदान होता है। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, चलिए यहाँ सीडीपी का क्वेश्चन भी पूछ देता हूँ मैं आपसे। बस बच्चे का जो प्राथमिक यानी कि सबसे पहला समाज से जोड़ने वाला व्यक्ति कौन है? कमेंट सेक्शन में मुझे बताए, क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 116 देखते हैं। पढ़ने सीखने की प्रक्रिया यानी कि पढ़ना सीखने की प्रक्रिया में किसकी भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है? तो वह है बाल साहित्य की सार्थक पर, यानी कि ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 117, एक समावेशी कक्षा में भाषा शिक्षण को किस बिंदु का सबसे अधिक ध्यान रखना चाहिए? तो वो है विविध प्रकार के दृश्य सामग्री यानी कि ऑडियो विजुअल ऐड का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, ऑडियो विजुअल ऐड का प्रयोग करना चाहिए। एक आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, ऑडियो विजुअल ऐड जो होते हैं, ठीक है, ठीक है, उनका सबसे ज़्यादा प्रयोग और सबसे कम प्रयोग कौन से सब्जेक्ट में होता है? आप ctet के पेपर 1 और पेपर 2 के हिसाब से बता दीजिए। देखते हैं आपने बीएड में क्लास ली है या नहीं ली। पेपर 1 में जो 5 सब्जेक्ट है और पेपर 2 में 5 ही मान लीजिए, क्योंकि एसएसटी वालों के लिए 4 और उसके अंदर भी सब्जेक्ट हैं तो, और साइंस वालों के लिए 5, उनमें सबसे कम जो टीचिंग एड में कौन सा ऑडियो विजुअल ऐड जो यूज़ होता है वो सबसे कम और सबसे ज़्यादा किस में यूज़ होता है, तो कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर 118 देखते हैं। भाषा अर्जित करने में वाइगोत्स्की ने किस प्रकार के सबसे अधिक बल दिया है? तो वो है समाज में होने वाली भाषा प्रयोग पर, यानी कि ऑप्शन नंबर 2।
क्वेश्चन नंबर 119 देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य यह है कि क्या है, बच्चों के विभिन्न स्थितियों में भाषा का प्रभावी प्रयोग कर सके, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन। चलिए क्वेश्चन नंबर 120 देखते हैं। बच्चों की भाषा का आकलन करने के लिए सबसे उचित तरीका क्या है? तो बच्चों की भाषा का प्रयोग का आकलन करें, यानी कि बच्चों की भाषा प्रयोग का आकलन करें। और प्रयोग कैसे करेंगे, आकलन कैसे करेंगे, उन्हें कहें अपने शब्दों में कुछ भी लिखो। आप घर से, मतलब अपने घर से यहाँ तक आए, उन्हें अपने ओन वर्ड में लिखिए, तो उससे भाषा का आकलन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इन सब छोटी छोटी चीज़ों का आप जब ध्यान रखेंगे, कॉन्सेप्ट आप समझ लेंगे, तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे। ठीक है बच्चों, और आपको एक चीज़ मैं कह रहा हूँ, ओल्ड पेपर पढ़ लीजिए, ओल्ड पेपर पढ़ लीजिए। ओल्ड पेपर के बिना CTET को पास करना मुश्किल है। और CTET में ही सारी अगर जान झोंक दोगे तो आगे टीचिंग एग्ज़ाम में फिर सारा दिमाग बिल्कुल धरा का धरा रह जाएगा, क्योंकि यहाँ तो लाना है आपको नब्बे नंबर बस, और वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा अंक लाने हैं। यहाँ पर अगर आपके नब्बे नंबर आ गए तब चल जाएगा, पर अगर वहाँ पर आपके नब्बे, क्या अगर मान लीजिए जैसे अब टीजीटी का पेपर मान के चलते हैं या पीआरटी एक सौ अस्सी नंबर में से ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने हैं और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर नहीं आए ना तो सिलेक्शन नहीं होगा। इसलिए यहाँ पर स्मार्ट वर्क कर कर तब पेपर दीजिए और वहाँ पर स्मार्ट वर्क के साथ साथ एक्स्ट्रा एफर्ट डाल के पेपर दीजिए। ठीक है बच्चों, चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है बच्चों, thank you.